Hello everyone, welcome to the channel the Zorawar classes. आप सभी का स्वागत है आज की हमारी CURRENT AFFAIRS की क्लास में। माय डियर फ्रेंड्स, ये होगी आपकी फिफ्टींथ ऑफ APRIL की CURRENT AFFAIRS की क्लास। और जैसे कि आप सबको पता है कि फोर्टीन्थ ऑफ APRIL हमने एज अ हॉलीडे सेलिब्रेट किया है अपने चैनल पे भी। रीज़न उसका ये था कि पूरा देश one thirtieth birth anniversary celebrate कर रहा था किनकी, बी आर अंबेडकर जी की। तो हमने भी साथ में भाई कि चलिए हम भी करते हैं। और अगर आप लोग मेरे साथ जुड़े रहते हैं और मुझे फॉलो करते हैं तो आपको पता होगा कि कल रात को मैंने नौ बजे एक इंस्टा लाइव किया था INSTAGRAM पे, और उसमें वो इसलिए खास था कि वहाँ पे मैं आप लोगों के साथ फेस टू फेस जुड़ पा रहा था। कुछ अलग करने की कोशिश थी। आज तक हमेशा यूट्यूब पे लाइव करते थे, उसमें सिर्फ आपके कमेंट्स होते थे, आप नहीं होते थे। लेकिन INSTAGRAM आपको ऑफर करता है, एक आपको ऐसी अपॉर्चुनिटी प्रोवाइड करता है जिसमें हम फेस टू फेस बात कर सकते हैं। उसमें मैंने काफ़ी सारे बच्चों के साथ बात की, कल अराउंड फोर्टी मिनट्स हमारी रही। तो अगर आप वो वीडियो देखना चाहते हैं या हमारा INSTAGRAM फॉलो करना चाहते हैं the ZORAWAR CLASSES, तो नीचे डिस्क्रिप्शन में आपको उसका लिंक मिल जाएगा, आप जाके फॉलो कर सकते हैं। और आगे जो भी अगले वीक में हमारी लाइव रहेगी INSTAGRAM पे, तो आप उसमें भी जुड़ सकते हैं फेस टू फेस। ठीक है जी, चलिए फ्रेंड्स, आज का अपना सेशन स्टार्ट करते हैं। और आपने सुबह सात बजे वाली देखी होगी ना वीडियो पूनम की, miss Poonam Yadav, the inspirational story of a wife, a girl and a mother. तो इतना ज़्यादा इंस्पायर मैं खुद हुआ कि वो रात को साढ़े दस बजे तक अपने बच्चों को सुलाकर फिर रात को दो बजे तक पढ़ती है, दो बजे तक सुबह, रात क्या सुबह ही हो जाती है, दो बजे सुबह कहने लगते हैं हम। तो जो लोग कहते हैं कि भाई सर नंबर नहीं आ रहा है, मेहनत है, ये है वो है, तो जाके एक बार वो वीडियो ज़रूर देखना। आपको कुछ, आपके गूज बम्स होते हैं ना, कुछ तो होगा आपके साथ, क्योंकि मेरे साथ ऐसा फील हुआ मुझे। ठीक है, चलिए फ्रेंड्स, आज का अपना सेशन स्टार्ट करते हैं। भारत में आपातकालीन उपयोग अनुमोदन प्राप्त करने वाला तीसरा कोविड नाइनटीन वैक्सीन कौन सा बन गया? ये सुपर इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है आपका, सुपरस्टार। रीजन बताऊं, आज अब से पहले सिर्फ दो थे आपके, कोविशील्ड और कोवैक्सीन, अब तीसरा भी हो गया है। Which has become the third COVID nineteen vaccine to receive emergency use approval in India. और ये है आपकी स्पुतनिक वी, रशिया वाली। ये मैंने आपको कई बार पढ़ाई थी। रशिया की स्पुतनिक वी जो है तीसरी ऐसी वैक्सीन होगी जो इंडिया में आपातकालीन प्रयोग के लिए जिसको हरी झंडी मिल चुकी है। इंडिया की विषय विशेषज्ञ समिति ने रूस की स्पुतनिक वी कोविड नाइनटीन वैक्सीन के लिए आपातकालीन उपयोग प्राधिकरण के लिए डॉक्टर रेड्डी के आवेदन को मंजूरी दे दी है। भारत में दो स्थानीय रूप से निर्मित टीकों, भारत बायोटेक के कोवैक्सीन और ऑक्सफोर्ड एस्ट्राजेनेका के कोविशील्ड के बाद आपातकालीन उपयोग स्वीकृत प्राप्त करने वाली है तीसरी वैक्सीन होगी, तीसरा टीका होगा। बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, मैं फिर से बता रहा हूं। आपकी दो वैक्सीन जो है उपलब्ध थी, एक तो भारत बायोटेक की कोवैक्सीन और दूसरी ऑक्सफोर्ड एस्ट्राजेनेका की कोविशील्ड। अब तीसरी जो वैक्सीन उपलब्ध होगी भारत में आपातकालीन उपयोग के लिए, वो होगी रशिया की स्पुतनिक वी। बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, मैं फिर बार बार दोहरा रहा हूं। क्वेश्चन नंबर सेकंड लेते हैं आज का। उत्तर प्रदेश के मुख्यमंत्री योगी आदित्यनाथ ने निम्न में से किस रिटायर्ड जस्टिस को उप लोकायुक्त नियुक्त किया है? यह भी स्टार क्वेश्चन है आपका। Uttar Pradesh chief minister Yogi Adityanath appointed which of the following retired justice as deputy Lokayukta? और ये है आपके सुरेंद्र कुमार यादव। सुरेंद्र कुमार यादव को आपका नया लोकायुक्त नियुक्त किया गया, उप लोकायुक्त उत्तर प्रदेश का। अयोध्या बाबरी विध्वंस मामले में बीजेपी के वरिष्ठ नेता लाल कृष्ण आडवाणी समेत 32 आरोपियों को बरी करने वाली सीबीआई की विशेष अदालत के पूर्व न्यायाधीश सुरेंद्र कुमार यादव को उप लोकायुक्त नियुक्त किया गया है। साल 2019 अगस्त में जज सुरेंद्र कुमार यादव रिटायर हो गए थे, लेकिन मामले की संवेदनशीलता को देखते हुए उन्हें 11 महीने का अतिरिक्त समय भी दिया गया था और अब सुरेंद्र कुमार यादव उत्तर प्रदेश के उप लोकायुक्त होंगे। ठीक है, ये भी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है आप लोगों को। नेक्स्ट क्वेश्चन लेते हैं, क्वेश्चन नंबर थ्री। पंजाब सरकार ने कोरोना टीकाकरण अभियान के लिए किस अभिनेता को अपना ब्रांड एम्बेसडर चुना है? अगेन सुपरस्टार, मतलब सुपरस्टार कहेंगे या स्टार तो कहेंगे बिल्कुल। The Punjab government has appointed which actor as the brand ambassador for the corona vaccine campaign? और ये सोनू सूद है, none other than Sonu Sood. Reason आपको सबको पता है, कई बार मैंने बताया है और आप लोगों को पता भी होगा। पंजाब सरकार ने कोरोना टीकाकरण अभियान के लिए अभिनेता सोनू सूद को ब्रांड एम्बेसडर बनाया है। उन्होंने पिछले साल कोरोना वायरस संक्रमण को फैलने से रोकने के लिए लगाए गए लॉकडाउन के दौरान प्रवासियों को उनके गृह राज्यों में पहुंचाने में मदद की थी। अभिनेता ने कोविड नाइन्टीन महामारी के बीच हजारों जरूरतमंद लोगों को भोजन भी उपलब्ध कराया था। बता दें कि इससे पहले सोनू सूद प्रवासी रोजगार ऐप भी लॉन्च कर चुके हैं, जिसमें कोरोना काल में जॉब खो चुके लोगों के लिए पचास हजार से ज्यादा रोजगार के मौके दिए गए हैं। कमाल काम किया है भाई सोनू सूद ने, कमाल काम जिसे कहते हैं। वैसे तो ये विलन का रोल निभाते हैं मोस्टली मूवीज में, बट रियल जिंदगी में ये एक बहुत बड़े हीरो हैं। सैल्यूट टू हिम। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन लेते हैं, क्वेश्चन नंबर फोर्थ। निम्न में से किस भारतीय अभिनेता को पर्यावरण संरक्षण के लिए गोल्डन ग्लोबल ऑनर्स फाउंडेशन से सम्मानित करने की घोषणा की गई? ये भी स्टार क्वेश्चन है। Which of the following Indian actor has been announced to be awarded the Golden Global Honors Foundation for Environmental Protection? और जब बात होती है एनवायरनमेंट से रिलेटेड या एक हेल्दी लाइफ से रिलेटेड, तो मुझे लगता है कि अक्षय कुमार से अच्छा एग्जाम्पल बॉलीवुड में कोई भी नहीं है। मैंने इनके बारे में सुना है कि ये कोई भी नाइट पार्टीज या जो आपके इनके अवार्ड फंक्शंस होते हैं अटेंड नहीं करते, जस्ट बिकॉज कि इन्हें दस बजे सोना होता है।
है ना। इनके बारे में मतलब सुना है, मेरे को नहीं पता कितना सही है कितना गलत है। पिछले काफी समय से दुनिया भर के सेलिब्रिटीज पर्यावरण संरक्षण के क्षेत्र में काम कर रहे हैं। इन सेलिब्रिटीज में कुछ बॉलीवुड के सितारे भी शामिल हैं और लोगों के बीच पर्यावरण संरक्षण के लिए जागरूकता फैला रहे हैं। इन सितारों में दिया मिर्जा, अजय देवगन, अमिताभ बच्चन और अभिषेक बच्चन जैसे सितारों के नाम शामिल हैं। अब इस लिस्ट में अक्षय कुमार का नाम भी जुड़ गया है और उनके प्रयासों के लिए उन्हें सम्मानित भी किया गया। किस चीज से सम्मानित किया गया है ये चीज मैंने जस्ट अभी आपको बताई है, फिर से देख लीजिए। उन्हें गोल्डन ग्लोब ऑनर्स फाउंडेशन से अवॉर्डेड किया गया है, ठीक है, सम्मानित किया गया है। चलिए क्वेश्चन नंबर लेते हैं नेक्स्ट, क्वेश्चन नंबर फाइव। हाल ही में किस राज्य सरकार ने कोविड नाइनटीन के प्रयास को रोकने के लिए चौदह दिन का मास्क अभियान लॉन्च किया है? ये मास्क अभियान अपना पहला एक इस तरीके का अभियान है, तो इसलिए ये इंपॉर्टेंट हो जाता है। Recently which state government has launch a fourteen day mask campaign to stop the spread of corona virus COVID nineteen, और ये उड़ीसा में किया गया। ठीक है, राज्य का नाम याद रखना है। मास्क कैंपेन कहां पे हुआ है? उड़ीसा में, चौदह दिन का। उड़ीसा के मुख्यमंत्री नवीन पटनायक ने हाल ही में कोविड नाइनटीन के प्रसार को रोकने के लिए चौदह दिन का मास्क अभियान लॉन्च किया है। इस पहल का मुख्य उद्देश्य मास्क के उपयोग को एक आदत बन, बनाना है, आदत में बदलना है। यह कोविड नाइनटीन की वर्तमान वृद्धि को नियंत्रित करने में बहुत बड़ी भूमिका निभाएगा। साथ ही उड़ीसा राज्य सरकार के उल्लंघनकर्ताओं के लिए जुर्माना एक हजार से बढ़ाकर दो हजार रुपये कर दिया गया है। जैसे दिल्ली में दो हजार है तो उड़ीसा में भी दो हजार कर दिया गया है अगर आप मास्क नहीं लगाएंगे। और मैं फिर से कह रहा हूं, मैंने कल एक वीडियो भी डाली थी इस पे, कोविड नाइनटीन को, कोरोना वायरस को प्लीज हल्के में मत लें, पहले से बहुत ज़्यादा है। लास्ट टाइम साढ़े आठ हज़ार पीक आई थी दिल्ली की, जिस टाइम पे बाहर निकलने में डर लगता था, और कल सत्रह हज़ार तीन सौ कुछ केसेस आए हैं दिल्ली में, और अब लोगों को डर नहीं लग रहा है। मुझे समझ नहीं आ रहा है कि ये हो क्या रहा है एक्चुअल में। और अगर आप प्रॉपर स्टडी करो ना इस पे, तो आपको पता लगेगा कि इस बार का जो स्ट्रेन है ना, ये जो इस बार का जो आपकी ये वेव आई है, वो पहले वाले से खतरनाक है और पहले वाले से ज़्यादा डेडली होने वाली है आने वाले टाइम में। मैं मजाक नहीं कर रहा हूँ, पढ़े लिखे बनो और पढ़ो चीज़ों को तो पता लगेगा। लोग कहते हैं कि रैलियों में नहीं है, यहाँ नहीं है, वहाँ नहीं है। भाई मुझे नहीं पता है उनके पीछे क्या रीज़न है, क्या पता सरकार का कुछ मोटिव होता हो, जानबूझ के आंकड़े ना दिखाए जाते हो, मुझे कुछ नहीं पता है, लेकिन प्रॉब्लम है और इस प्रॉब्लम को हम आप, हमें और आपको साथ में मिलके ख़त्म करना है। सो प्लीज़ इस चीज़ पे ध्यान देना है, ठीक है, बहुत ज़्यादा। क्वेश्चन नेक्स्ट लेते हैं, question number six. British Academy Film Awards BAFTA दो हज़ार इक्कीस में सर्वश्रेष्ठ अभिनेता पुरस्कार किसने जीता है? Who won the best actor award at the British Academy Film Award BAFTA B A F T A twenty twenty one? और ये है आपके sir Anthony Hopkins. Sir Anthony Hopkins को आपका सर्वश्रेष्ठ अभिनेता का अवार्ड मिला है किस चीज में? बाफ्टा ट्वेंटी ट्वेंटी वन, जो ब्रिटिश अकेडमी फिल्म अवार्ड्स है।
सर एंथनी हॉपकिंस ने ब्रिटिश एकेडमी फिल्म पुरस्कार बाफ्टा 2021 में फिल्म द फादर में अपनी भूमिका के लिए सर्वश्रेष्ठ अभिनेता का सम्मान जीता है। पुरस्कार के अन्य नामांकित लोगों में जबरदस्त अभिनेताओं का एक विविध पूल शामिल था। चैडविक बोसमैन के रूप में Tahar Rahim, the White Tiger से रिज अहमद, मेडल्स मिकलेंसन और आदर्श गौरव, ऐसे सारे जो हैं इनका पूल था जो नॉमिनेटेड किए गए थे और उनमें से सर एंथनी हॉपकिंस को द फादर में उनकी जो उन्होंने भूमिका निभाई, जो किरदार प्ले किया है, उसके लिए बेस्ट एक्टर का अवार्ड दिया गया। क्वेश्चन नंबर लेते हैं सेवेंथ, किस फिल्म ने British Academy Film Awards BAFTA 2021 में सर्वश्रेष्ठ फिल्म का पुरस्कार जीता है? इसमें सर्वश्रेष्ठ फिल्म आ गई। अब which film won the best film award at the British Academy Film Awards BAFTA 2021? और ये है आपकी नॉमलैंड। नॉमलैंड जो है बेस्ट फिल्म बनकर आई है। और मैं आपको यहाँ पे एक होमवर्क भी देना चाहूँगा। आपका होमवर्क ये है कि हमने यहाँ पे बेस्ट एक्टर की बात कर ली, बेस्ट फिल्म की बात कर ली। आपका काम ये है कि आपको बेस्ट एक्ट्रेस पता करनी है कि इसमें किसको बेस्ट एक्ट्रेस के लिए अवार्ड दिया गया और नीचे कमेंट करना है, ठीक है। तो फिल्म की बात कर रहे थे, नॉमलैंड जो है बेस्ट फिल्म बन के आई है British Academy Film Award BAFTA 2021 में। इसकी श्रेणी में इन्होंने पुरस्कार जीता है। अन्य जो नॉमिनेशन थे उसमें द फादर था और भी बाकी सारी मूवीज थी, जिसमें से बेस्ट फिल्म जो है नॉमलैंड को दिया गया है। चलिए क्वेश्चन लेते हैं नेक्स्ट, क्वेश्चन नंबर 8। अब देखो भैया नाम पढ़ के देखो, देखता हूं मैं बोल पाऊंगा क्या। ओमुदा महाममुदो को किस अफ्रीकी राष्ट्र के प्रधानमंत्री के रूप में नियुक्त किया गया है? Ouhoumoudou Mahamadou has been appointed as the prime minister of which African nation? है ना जबरदस्त नाम, मुंह टेढ़ा हो जाए। स्पेल थोड़ा सा याद रख लेना, स्पेलिंग याद रख लेना, उसके हिसाब से। ये नाइजर, शायद कई लोगों ने तो फर्स्ट टाइम नाम सुना होगा कि नाइजर नाम से भी कोई देश है। नाइजर नाम के देश के नए प्रधानमंत्री नवनिर्वाचित राष्ट्रपति मोहम्मद बेजोम ने 3 अप्रैल 2021 को अउमोदा महामदो को देश का नया प्रधानमंत्री नियुक्त किया है। महामदो पूर्व नाइजीरियाई राष्ट्रपति महामदो इसोफो के 2015 और 2021 के बीच कर्मचारियों के प्रमुख थे। वह पहले भी रह चुके हैं नाइजर के वित्त मंत्री और खानों और ऊर्जा मंत्री के रूप में कार्य कर चुके हैं। ठीक है जी, चलिए क्वेश्चन लेते हैं नेक्स्ट, क्वेश्चन नंबर 9।
क्वेश्चन नंबर नाइन्थ कहता है आपसे, भारत सरकार ने 11 अप्रैल को देश में कोविड 19 की स्थिति में सुधार होने तक किस मेडिकल दवा का निर्यात प्रतिबंधित कर दिया है? ये आपका स्टार क्वेश्चन है आज का। The government of India has banned the export of which medical medicine until the situation of COVID-19 improves in the country on 11th of April. और ये है आपकी रेमडेसिविर। रेमडेसिविर जो मेडिसिन है उसका एक्सपोर्ट, निर्यात बंद कर दिया गया है भारत सरकार के द्वारा अनटिल हम इंप्रूव करें तब तक। केंद्र सरकार ने 11 अप्रैल 2021 को देश में कोविड 19 की स्थिति में सुधार होने तक रेमडेसिविर इंजेक्शन और इसके एक्टिव फार्मास्यूटिकल इंग्रेडिएंट्स के निर्यात पर प्रतिबंध लगा दिया। केंद्र सरकार ने कहा है कि आने वाले दिनों में रेमडेसिविर की मांग में और वृद्धि होने की संभावना है और सरकार ने घरेलू निर्माताओं से इसके उत्पादन को बढ़ाने हेतु संपर्क भी किया है। केंद्र सरकार ने यह स्पष्ट किया है कि हालात सुधरने तक इस दवाई पर रोक लगाने का फैसला जो है वो जारी रहेगा। नाम याद रखना है आपको, रेमडेसिविर बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, ठीक है। जितना इंपॉर्टेंट थर्ड वैक्सीन थी स्पुतनिक भी, इतना ही इंपॉर्टेंट ये भी बनता है। आज का लास्ट क्वेश्चन ले लेते हैं और लास्ट क्वेश्चन भी आपका इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। इस तरीके के क्वेश्चन जो है एग्जाम से पूछे जाते हैं। आईपीएल इतिहास में 350 छक्के लगाने वाले पहले खिलाड़ी निम्न में से कौन बन गए हैं? Who has become the first player to score 350 sixes in IPL history? और he is none other than Chris Gayle. Chris Gayle को छोड़ के कौन ऐसा काम कर सकता है भाई? या तो मैं कर सकता हूं, मैं खेला नहीं क्रिकेट यार, मैं कर देता अभी तक ये। पंजाब किंग्स के बाएं हाथ के बल्लेबाज क्रिस गेल ने आईपीएल 2021 के पहले ही मैच में अपने नाम एक और रिकॉर्ड हासिल कर लिया है। गेल आईपीएल में 350 छक्के लगाने वाले बल्लेबाज बन गए हैं। दूसरे स्थान पर 237 छक्कों के साथ एबी डिविलियर्स है। 350 के बाद सेकंड है 237। इस लिस्ट में तीसरे स्थान पर 216 छक्कों के साथ चेन्नई सुपर किंग्स के कप्तान महेंद्र सिंह धोनी है। इसके बाद रोहित शर्मा 214, विराट कोहली 201 छक्कों के साथ चौथे और पांचवें स्थान पर है। So these are the top 10 questions for today. I hope you like it. And भाई लोग, जो लोग कोर्स में जुड़ना चाहते हैं, जो लोग कोर्स में एनरोल होना चाहते हैं, जो लोग कोर्स में खरीदना चाहते हैं, the ZORAWAR CLASSES की ऐप डाउनलोड करो। सिंपल ऐप पे जाके Play Store से स्टोर सेक्शन पे जाओ। स्टोर सेक्शन पे जाते ही आप KVS PRT के KVS PRT के कोर्स पे जाना, क्लिक करोगे आप वहाँ पे टू ट्रिपल नाइन के साथ कोर्स में एनरोल हो सकते हैं। ठीक है जी, जिन्हें पढ़ना है वो हो जाएंगे, जिन्हें नहीं पढ़ना वो भी करते रहेंगे, इधर उधर से कर, सब कर लेते हैं, जुगाड़ हो जाता है सब, है जी। चलो ठीक है। और लाइफ में मोटिवेशन होनी बहुत ज़रूरी है, उतनी ही ज़रूरी इंस्पिरेशन लेनी भी है लोगों से, जैसे आज हम सब लोगों ने पूनम यादव से ली। Thank you everyone, take care.